जय श्री सच्चिदानंद भक्तों, ऐसे राम का नाम लो तो आपको धन दौलत सफलता समृद्धि सब कुछ मिलेगा और इतना मिलेगा कि आप संभाल नहीं पाओगे उसको। भक्तों, भगवान को याद करने के सबके अपने अलग तरीके हैं, कोई किसी तरह से याद करता है, कोई किसी तरह से, लेकिन चाहते सभी यही हैं कि उनके जीवन में सुख हो, समृद्धि हो, दौलत हो, संपन्नता हो और वो जहाँ भी जाएं उनका कार्य बन जाए। और Bhagwan prapti तो बहुत कम लोग चाहते हैं, सभी लोग आज के टाइम में सुख शांति चाहते हैं और धन दौलत चाहते हैं। तो अब मर्जी आपकी है, आप क्या चाहते हैं, जो आप चाहेंगे वही होगा निश्चित ही। क्योंकि अगर आप माँ से रोटी मांगोगे तो रोटी ही देगी, वो पत्थर तो देगी नहीं। ऐसे ही जो भी आप भगवान से मांगोगे वो निश्चित ही देंगे, इसमें एक परसेंट भी संशय नहीं है। अब आप भगवान को ऐसे याद करते हो, राम नाम को, कृष्ण नाम को, जिसको भी आप मानते हो, तो आपको हर कार्य में बिना कुछ मांगे ही सफलता प्राप्त होगी और वो सब कुछ अपने आप ही दे देंगे। करना क्या है, देखो, आप जो भी कार्य करते हैं तो वो कार्य करने से पहले एक बार भगवान को याद कर लो और उस काम को भगवान के अर्पण कर दो कि हे प्रभु, मैं कुछ नहीं जानता, आप ही ये करोगे, मुझे कुछ नहीं पता। ऐसा आदत आप सुबह उठते ही डाल लो। सुबह चाहे जैसे ही पहले आप उठो, आपकी आंखें खुले तो ही आप बोलो, हे प्रभु मैं कुछ नहीं जानता, मेरा सारा कार्य आपने करना है, आपके ऊपर ये कार्य अर्पण है। ऐसे ही दिन में कोई भी काम करो, उसके ऊपर अर्पण कर दिया, यानी उसको याद कर लिया आपने और वो काम उसको सौंप दिया, तो जहाँ पर भी आप जाओगे ना, वो कार्य आपका हंड्रेड परसेंट सफल होगा। और अगर एक परसेंट सफल नहीं हुआ ना, तो ये मत सोचना कि भगवान ने असफलता दे दी, आपको भगवान ने अनर्थ होने से बचा लिया है। क्योंकि अगर हो सकता है सफलता मिल जाती और वो आपके आगे के लिए अच्छा नहीं हो, तो इसलिए भगवान ने आपको बचाया, क्योंकि आप भविष्य नहीं देख सकते। तो अगर आप हर काम करने से पहले उसको एक बार याद भी कर लोगे ना, अर्पण ना भी करोगे तो भी चलेगा, लेकिन उसको याद करना तो बहुत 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 ही ज़्यादा ज़रूरी है। और जो अर्पण कर देगा फिर उसके तो कहने ही क्या है। तो आप भगवान को सिर्फ हर कार्य करने से पहले एक बार ऐसे याद करें और अपने जीवन में सुख समृद्धि सफलता धन दौलत सब कुछ मिलेगा बिन मांगे, और इतना मिलेगा कि आपको समझ में नहीं आएगा कि मेरा जीवन इतना बदल कैसे गया।
अगर ये वीडियो अच्छी लगती है तो भक्तों आप इनको अपने जीवन में उतार कर देखा करो। आप करते तो हो नहीं कुछ भी और सोचते हो ऐसे ही मिल जाए। तो भगवान का नाम लेने के लिए कहीं नहीं जाना है, ना मेहनत करनी है, ना रुपए लगना, ना धन दौलत लगनी है। फ्री ऑफ कॉस्ट घर बैठे आप धन संचय कर रहे हैं, इससे बड़ा धन संचय कोई नहीं है। इस जगत में धनवंतरा कोई नहीं है, धनवंतरा वही है जिसने राम नाम का संचय किया है, वही सबसे बड़ा धनवान है। तो आप ऐसा करें और दुनिया के सबसे बड़े धनवान व्यक्ति बने। जय श्री सच्चिदानंद भक्त।